कि इस वीडियो में हम सीखेंगे कि मैचिंग सेंटेंस एंडिंग्स को कैसे किया जाता है। यहाँ पे हमारे पास कुछ क्वेश्चंस हैं 32 टू 37। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी करके रखा है इनको हाईलाइट। फर्स्ट स्टेप ये रहेगा कि आप यहाँ पे आओ, कीवर्ड सेलेक्ट करो। एटलीस्ट आपको तीन या चार कीवर्ड सेलेक्ट करने हैं तो कि आप कंफर्म करके लोकेशन को फाइंड कर सको। यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट जो है वो साइमन है, इंपॉर्टेंट है, कंसिडर है, लॉन्ग टर्म व्यू है, ये सारे कीवर्ड्स हमारे पास हैं। दूसरी चीज़, एक और चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जितने भी क्वेश्चंस हैं ये ऑर्डर में मिलेंगे आपको। अगर आपको फर्स्ट क्वेश्चन की लोकेशन नहीं मिलती तो आप सेकंड क्वेश्चन की लोकेशन फाइंड करके उससे थोड़ा सा ऊपर जा जाके देख सकते हो। यहाँ पे हम देखते हैं कि लोकेशन कहाँ से है। अगर हम देखेंगे तो साइमन की जो बात होती है वो यहाँ पे होती है। यहाँ पे फर्स्ट टाइम उसकी बात हुई है क्योंकि यहाँ पे उसको उन्होंने इंट्रोड्यूस किया है कि वो कौन है, वो डिज़ाइनर है। तो इससे पहले आपको इसकी बात नहीं देखने को मिलेगी। जब भी आप ऐसे क्वेश्चंस करते हो आप देखोगे अगर उसको इंट्रोड्यूस किया गया है तो उसको दोबारा से उसको सॉरी उसको पहले उन्होंने कभी भी इंट्रोड्यूस नहीं किया होगा, वो आपको उससे पहले नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको बाकी कीवर्ड्स भी देखने हैं जो हमने देखे हैं अभी, वो क्या है, वो है important, consider, long term view. अगर हमें ये कीवर्ड्स इनमें से एक दो यहाँ पे मिलते हैं तो हम इसको कंफर्म लोकेशन मान सकते हैं। अगर हमें यहाँ पे वो कीवर्ड्स नहीं मिलते तो हमें आगे फिर से देखना पड़ेगा। तो कभी भी एक कीवर्ड्स के भरो एक कीवर्ड के भरोसे मत चलो। यहाँ पे कहीं भी उसने बात नहीं की है उस चीज़ की, लॉन्ग टर्म व्यू की कंसीडर करने की। यहाँ पे एक बार दोबारा से उसका नाम गिवन है, यहाँ पे भी एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे हमें वो बात देखने को नहीं मिलती, हमें जस्ट कंसिडर देखने को मिलता है, बट कंसिडर के साथ हमें लॉन्ग टर्म व्यू नहीं मिल रहा देखने को। लॉन्ग टर्म व्यू देखना है साथ में। यहाँ पे अगेन उसका नाम दिया हुआ है। अब यहाँ पे अगर आप देखते हो तो लॉन्ग टर्म व्यू मिलता है आपको देखने को। मिलेनिया थाउजेंड ईयर्स के टाइम पीरियड को बोलते हैं। और क्या है यहाँ पे, इम्पॉर्टेंट कंसिडर व्हेन समथिंग। यहाँ पे अगर आप पढ़ोगे इसको, believe it is right to measure machine creativity directly to that of human who have had millennia to develop our skills. बाकी आपको कीवर्ड्स यहाँ पे नहीं मिलते हैं। अगर यहाँ पे आपको प्रॉब्लम आती है कि हाँ मेरे को दो ही कीवर्ड्स मिले हैं, ये कंफर्म लोकेशन है कि नहीं, तो आप दूसरा कीवर्ड देख सकते हो दूसरे क्वेश्चन से, डेविड। ये जो है ये यहाँ पे गिवन है।
तो इससे कंफर्म हो जाता है कि जो क्वेश्चन हमने फाइंड किया है वो थर्टी सेकेंड ही है ये, और थर्टी थर्ड यहाँ से स्टार्ट है। तो अभी क्या करना है, फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो गया, हमने इसकी राइट लोकेशन फाइंड कर ली। इसके बाद आपको यहाँ पे देखना है कि और क्या-क्या कीवर्ड्स हैं। यहाँ से जो कीवर्ड्स हम उठाएंगे वो हम जाके इसका जो सेकंड पार्ट है सेंटेंस का, जो हमें लिस्ट में यहाँ गिवन है, इसमें से मैच करेंगे। जिसके साथ मैक्सिमम कीवर्ड्स मैच करेंगे उसको हम आंसर चूज़ कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे क्या है, मेज़र है, मेज़र के साथ और क्या गिवन है, मशीन, एक मशीन हो गया, और उसके साथ है हमारे पास क्रिएटिविटी, ह्यूमंस और डेवलप आवर स्किल्स। मैक्सिमम तीन चार कीवर्ड्स इनफ होते हैं। अभी हम ये देखते हैं जो हमारे पास कीवर्ड्स है, मेज़र, मशीन, क्रिएटिविटी, ह्यूमंस, ये हमारे पास वहाँ पे गिवन है सेकंड पार्ट में कि नहीं। सो ये लिस्ट है हमारे पास, इसको कभी भी पहले नहीं देखना जब तक आप फर्स्ट आंसर को करना शुरू नहीं कर देते। Generating work that was virtually indistinguishable from that of humans, इसमें नहीं मिलता हमें, इसमें जस्ट ह्यूमन देखने को मिलता है। उसके बाद सेकंड है knowing whether it was the work of humans और सॉफ्टवेयर, सॉफ्टवेयर की बात नहीं हुई इसमें, डिपेंडेंट होने की बात नहीं हुई है, इमेजिनेशन की बात नहीं हुई, आर्टिस्टिक अचीवमेंट की बात, उसको क्रिएटिविटी के साथ में मैच किया जा सकता है, ह्यूमंस की बात हुई है, कंपैरिज, कंपैरिजन करने की बात भी हुई है, कंपैरिजन कहाँ पे है वो यहाँ पे लिखा हुआ है, मेज़र, मशीन, कंप्यूटर हो गया, क्रिएटिविटी, आर्टिस्टिक अचीवमेंट हो गई, ह्यूमंस हमें डायरेक्टली सेम गिवन है, तो इसको हम आंसर चूज़ कर सकते हैं। तो सारा कुछ मैच कर जाता है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं अभी David Cobb's E M I software surprise people by something. अभी इसमें David, E M I and people तीन चीज़ें हैं। डेविड हमने देख लिया था ऑलरेडी, ई एम आई का नाम यहाँ पे गिवन है। इसके साथ अगर पीपल देखें हम तो पीपल हमारे पास यहाँ पे गिवन है, तो काफ़ी गैप है तीनों कीवर्ड्स में। सो, हमें कैसे पढ़ना चाहिए, यहाँ से लेके यहाँ तक सारा पढ़ना चाहिए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, ऐसे नहीं पढ़ना चाहिए हमें। अगर हम देखेंगे तो जो हमारा सेंटेंस को उन्होंने यहाँ से डी अटैच किया है या सेकंड पार्ट में उन्होंने पीपल से बात स्टार्ट होनी चाहिए। तो हमें पीपल वाला जो सेंटेंस है ऑडियंस वाला, वो पढ़ना चाहिए। सो ऑडियंस क्या लिखा है? Were moved to tears and E M I even fooled classical music experts into thinking they were hearing genuine music. तो यहाँ पे फुल स्टॉप है, इसके आगे पढ़ने की नीड नहीं है हमें। मोस्ट ऑफ द टाइम आपको नहीं नीड होती। तो इसमें हम क्या कीवर्ड्स देख सकते हैं? Fooled classical experts, thinking they were hearing genuine music. So इससे क्या पता चलता है कि उनको फ़र्क पता नहीं लगा कि वो जेन्युइन सुन रहे हैं कि फेक म्यूज़िक सुन रहे हैं। ये हमारे कीवर्ड्स रहेंगे। Generating work that was virtually indistinguishable from that of humans, knowing whether it was work of humans or software. ये ऑलमोस्ट थोड़े सिमिलर हैं, बट ये वाला जो है वो ज़्यादा मैच करता है। ये जो वर्ड है ये मेन है जिसकी वजह से इसको आंसर हम लगा सकते हैं, क्योंकि इसका मतलब है कि फ़र्क नहीं निकाल पा रहे थे, डिफ्रेंशिएट नहीं कर पा रहे थे वो कि जो वर्क है वो ह्यूमंस का है या कंप्यूटर का है। तो ये इसका आंसर आता है। सो हम कहीं भी एक्स्ट्रा नहीं पढ़ रहे, हम वहीं पे पढ़ रहे हैं जहाँ पे सेंटेंस की हमें लोकेशन मिल रही है। जो थर्ड है इसमें एक अजीब सा नाम गिवन है यहाँ पे, इसको प्रोनाउंस करने का रिस्क मैं नहीं लेता। उसके बाद क्रिटिसाइज लिखा है, फिर नोट लिखा है। ये चीज़ें हम देख देखते हैं। नॉट जो है वो नेगेटिव लैंग्वेज है, तो उसको ढूंढना इजी है। ये जो अजीब सा नाम है ये हमें जल्दी मिल जाना चाहिए। यहाँ पे हम पढ़ चुके हैं ऑडियंस वाली बात, इसका जो सरनेम है वो हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। ओके, इसके बाद हमें क्या मिलता है? नेगेटिव लैंग्वेज चाहिए थी हमें। नेगेटिव लैंग्वेज होती है कंडेम करना, मतलब कि क्रिटिसाइज़ करना। Criticise him for his deliberately vague explanation. Vague का मतलब होता है unclear explanation of how software worked. So unclear information, कैसे सॉफ्टवेयर काम करता है, इस वजह से उसने उसको क्रिटिसाइज़ किया। हम यहाँ पे आके देखते हैं, ए हम लगा चुके हैं, B knowing whether work of human ये नहीं आएगा, एंटायरली डिपेंडेंट होने की कोई बात नहीं हुई, ये हम लगा चुके हैं answer D. Revealing the technical details of the program, so ये मैच करता है, बाकी ये मैच नहीं करेंगे। पब्लिक को कन्विंस करने की बात नहीं हुई, डिस्कवरिंग समथिंग ऐसी कोई बात नहीं की। टेक्निकल डिटेल्स क्या मैच करता है, वो मैच कर रहा है हमारा एक्सप्लेनेशन how software worked, जो ये टेक्निकल डिटेल से डायरेक्टली मैच करता है। और बाकी रिवील करने की बात जो है वो भी मैच करती है यहाँ पे। वो क्या है, वो यहाँ पे गिवन है, Condemn him for deliberately vague explanation how software work, इसी में आ जाता है सारा कुछ। सॉफ्टवेयर वर्क जो है वो आ जाता है इस चीज़ में, हिज प्रोग्राम, तो यहाँ पे सारा कुछ मैच कर जाता है, तो इसको हम आंसर लगा सकते हैं। इस तरीके से आपको इनको सॉल्व करना है। उसके बाद है हमारे पास thirty fifth, again difficult name. उसके बाद है claimed that E M I was, claimed और उसका नेम वो हम देखेंगे, नेम यहाँ पे मिल जाता है हमें। ओके, सेड का मतलब होता है क्लेम करना, ई एम आई भी मिल जाता है, तीनों कीवर्ड्स हमें मिल गए। ओके, यही लिखा हुआ है यहाँ पे। अभी हमें क्या देखना है, ये सेंटेंस जो है कहाँ तक है। सेंटेंस अगर देखोगे आप यहाँ पे फिनिश हो रहा है सेंटेंस, तो इससे आगे जाके पढ़ने की नीड नहीं है। तो यहाँ पे क्या देखते हो आप, क्रिएटेड रेप्लिकास, रेप्लिकास का मतलब है, रेप्लिकास मतलब कॉपी करना, which still rely completely on the original artistic artist creative impulses. So हमारे पास क्या कीवर्ड्स हो जाते हैं, कॉपी, डिपेंड कंप्लीटली, आर्टिस्ट की क्रिएटिविटी। ये सारी चीज़ें हम माइंड में रख के पीछे जाते हैं। यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन है उसमें मैच करते हैं। ए कर चुके हैं, बी इसकी कोई बात नहीं हुई। Producing work entirely dependent, yes ये बिल्कुल बिल्कुल मैच करता है। इंटायरली को उन्होंने कम्प्लीटली लिखा है, डिपेंडेंट को उन्होंने रिलाई लिखा है। यहाँ पे यहाँ पे हम चेक कर सकते हैं, रिलाई कम्प्लीटली। ओके, और क्या है यहाँ पे मैच करने वाला, इमेजिनेशन ऑफ क्रिएटर, क्रिएटर कौन है, आर्टिस्ट है, और इमेजिनेशन को क्या लिखा उन्होंने, क्रिएटिव इम्पल्सिस, सारा कुछ मैच कर जाता है। सो, कई बार आपको पढ़ने की भी नीड नहीं है ज़्यादा। उसके बाद थर्टी सिक्स्थ, थर्टी सिक्स्थ में क्या है, audiences who had listen to M I's music became angry after. यहाँ पे अगेन आपको नेगेटिव लैंग्वेज देखने को मिलती है। और ऑडियंस, यहाँ पे आप आते हो तो ऑडियंस की बात यहाँ पे हुई है। और नेगेटिव लैंग्वेज क्या है, आउटरेज्ड, इसका मतलब गुस्सा आ जाना। तो यहाँ पे एक क्लॉज बंद हो रहा है, कॉमा है, तो यहाँ तक, यहाँ तक ही पढ़ना चाहिए आपको पहले, उसके बाद यहाँ पे फुल स्टॉप है। अगर नीड पड़े तो पढ़ो, एक्स्ट्रा एनर्जी मत वेस्ट करो। Audience found out the truth, they were often outraged with cop. So audience को जब पता लगा ट्रुथ, दे वर आउटरेज्ड, उनको गुस्सा आ गया। ट्रुथ क्या था, वो जो है वो पीछे हम पढ़ चुके हैं कि सॉफ्टवेयर जो है वो रेप्लिकास बना रहा था, कॉपी कर रहा था, ओरिजिनल नहीं बना रहा था।
सो इसके अकॉर्डिंग हम देखेंगे found out the truth. So हमारे पास जो ऑप्शन बचे हैं, एक है बी नोइंग वेदर, डाउट की तो बात ही नहीं है वेदर वाली कोई, ये हम कर चुके हैं ऑलरेडी। सी डी भी हम यूज़ कर चुके हैं, ई भी यूज़ हो चुका है। एफ जो है वो है कन्विंस करना पब्लिक को, कन्विंस करने की कोई बात नहीं हुई। डिस्कवरिंग दैट, यस ये मैच करता है। डिस्कवरिंग मतलब find out that it was product of computer program, यही मैच करता है बिल्कुल। यहाँ पे लिखा हुआ है इन्होंने फाउंड आउट द ट्रुथ, जो ट्रुथ है वो ऊपर दिया हुआ है। सो लास्ट बचता है हमारे पास पार्टिसिपेंट्स है इसमें David, S S without again negative language, ये हम देखते हैं कहाँ पे है। ये नाम दिया हुआ है डेविड का सरनेम है और ये उसका नाम है। यहाँ पे हमारे पास एस एस भी मिल जाता है, पार्टिसिपेंट्स भी मिल जाता है, और नेगेटिव लैंग्वेज में हमारे पास है were not told beforehand. So ये नेगेटिव लैंग्वेज है, देखेंगे इसको तो ये कहाँ पे आके फिनिश हो रहा है, ये कॉमा पे। सो इसको पढ़ लेते हैं, were not told beforehand whether the tunes were composed by humans और कंप्यूटर्स। सो ये है मेन लैंग्वेज, यहाँ पे उनको डाउट था कि वो कंपोज की गई है ह्यूमंस से या कंप्यूटर से। सो हमारे पास दो ही ऑप्शन बचते हैं यहाँ पे, एक तो बचता है एफ, ठीक है, उसमें कन्विंस करने की बात हुई है पब्लिक को, जो कि हमने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा पीछे। और यहाँ पे जो है वो है knowing whether it was work of humans और सॉफ्टवेयर। इसमें एक एक चीज़ मैच कर जाती है, ह्यूमंस, सॉफ्टवेयर, ये दोनों चीज़ें गिवन है, वेदर डाउट वाली बात भी गिवन है। सो यहाँ पे चेक कर सकते हैं हम। वो बिल्कुल सिंपल टाइप के क्वेश्चंस हैं ये, जिनको डिफ़िकल्ट लगते हैं वो प्रैक्टिस करें इनको सेम वे में जैसे मैंने बताया है, कोई इसमें ज़्यादा टेंशन लेने की बात नहीं है। यही था आज के लिए। Thanks for watching.